Hello friends, welcome to Zakia kitchen. आज मैं आपके साथ Chicken Tikka बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। मैं आपको इसे बनाने के, के लिए देसी तरीका दिखाऊंगी। इसके लिए ना हम बारबेक्यू का इस्तेमाल करेंगे, ना ओवन और ना ही स्कीवर का। हम इसे सिंपल तरीके से अपने पैन में बनाएंगे और गैस स्टोव पर बनाएंगे और ये बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए हमने 750 ग्राम चिकन लिया है। ये बोन के साथ है, आप बोनलेस भी ले सकते हैं, जिस पर हमने गहरे गहरे से इस तरह से कट्स लगा लिए हैं। अब हम कुछ मसालों का इस्तेमाल करेंगे जिसे हम डालते जाएंगे और दिखाते जाएंगे। यहाँ पर हमने 100 ग्राम दही लिया है, गाढ़ा दही, हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून लाल मिर्च ली है, 1 टीस्पून तंदूरी चिकन मसाला लिया है, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च ली है। आप इसकी जगह फूड कलर भी ले सकते हैं। एक नींबू का रस लिया है, 1 टीस्पून सॉल्ट लिया है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिएगा। अब इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले अच्छे से हमारे चिकन में मैरिनेट हो जाएं। 1 टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। इसे हम हाथों से मिक्स करेंगे, चिकन पर रब करते हुए। 2 चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच बेसन। बेसन की जगह आप कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारे चिकन में बाइंडिंग का काम करेगा। अब हम इसको 3 घंटे के लिए मैरिनेशन को रखेंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे ज़्यादा रखें और अगर टाइम नहीं है तो जल्दी बना लें। रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। चिकन को मैरिनेट हुए 3 घंटे के करीब हो गया है। अब हम इसे बनाना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले पैन में हमने 2 टेबल स्पून ऑयल डाला है। आप ऑयल की जगह आधा बटर और आधा ऑयल भी ले सकते हैं, इससे टेस्ट और अच्छा होगा। इसे फैला लेंगे। और चिकन के एक एक पीस को हम इस तरह से इसके ऊपर रखते जाएंगे। जितने पीसेस इसमें आ जाएं उतने पीसेस हम रखेंगे। 2-3 पीस बच रहा है, इसे भी हम इसमें एडजस्ट कर देंगे।
अब हाई फ्लेम पर हम इसे दो मिनट तक पकाएँगे। अब इसे लिड से कवर कर देंगे। गैस के फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और 10 से 12 मिनट तक कुक करेंगे ताकि चिकन अच्छे से टेंडर हो जाए। 12 मिनट के करीब हो गया है। देखिए चिकन हमारे अच्छे से गल गए हैं। अब हम इसे एक एक करके पलट देंगे। सभी चिकन को हम फ्लिप कर लेंगे। देखिए इसमें ग्रिल मार्क्स भी आ रहे हैं। इसे दो तीन मिनट तक और पकाएँगे। चिकन रेडी हो गया है। अब इसे सर्व करके दिखाएँगे। ये अंदर तक गल गया है और बहुत जूसी बना है। इसे शाम को चाय के साथ बनाएँ या स्टार्टर में बनाएँ। ये बहुत टेस्टी लगता है। बच्चों को तो बहुत पसंद आता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी कोई भी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे।